जब उस पार्टी की कर्नाटक में जीत होती है तो कर्नाटक के एक शहर में पाकिस्तान जिंदाबाद के नारे लगा दिए जाते हैं। तो क्या ऐसी पार्टी जिसके जीतने पे भारत में पाकिस्तान जिंदाबाद के नारे लगा दिए जाए, इस पार्टी का मेंबर कोई ऐसी बात बोलता है तो कुछ नया है?
जैसे ममता जी हैं, ममता जी क्या किया, उन्होंने बंगाल में बैन कर दिया। किस लिए? बंगाल में इसलिए बैन किया इन्होंने कि अगर वहाँ के हिंदू देख लिए तो जाग जाएंगे कि हाँ सच में ये गांव गराज में ये जरूर हो रहा है।
पर वो 705 केस, वो जो उनकी सरकार की रजिस्ट्री केस है, उस पर भी तो बात कर लेना।
कम से कम तुम जागो, इस चीज से जागरूक हो कि तुमको कोई गुमराह ना करे।
जो नेता इस मूवी के खिलाफ बोल रहे हैं वो एक बार पहले ये रिटर्न में लिख के दे कि हम आईएसआईएस को मुसलमानों का प्रतिनिधि मानते हैं।
मैं ये नहीं कहूँगा कि तुम्हारा इस्लाम खराब है या ऐसा चीज़ है, क्योंकि तुम्हें खराब बनाने की कोशिश की जा रही है बाहर के लोगों के जरिए।
वो बहन बेटियां जो तीन लड़कियां सामने आके दिखाती हैं और उस पर बंगाल की मुख्यमंत्री कहती हैं कि ये मूवी सच्चाई पर आधारित नहीं, हम बैन करते हैं।
सर, आपसे जानना चाहूँगी जिस तरीके से जो मूवी the kerala story अगर आपने देखी होगी तो आप जान पाए होंगे कि जो इस्लाम को किस तरीके से उसमें दिखाया गया, उसकी जो छवि है, हम कह सकते हैं कि वाकई जो इस्लाम की छवि को ख़राब करने की कोशिश की गई इसमें।
देखो, इस मूवी में दिखाई गई हकीकत, हकीकत क्या दिखाई गई है, ये किसी के धर्मों को टारगेट नहीं की गई है। जो बाहर के जैसे सीरिया जैसे लोग यहाँ के मुस्लिमों को फंडिंग करके उसके बाद यहाँ की लड़कियों को और जितने भी लड़के हैं उनके मुस्लिम में जो इनको सिखाते हैं कि मैं तुम ये चीज़ करो, मैं तो यही कहूँगा अरे यार तुम भी सुधरो, कम से कम तुम जागो, इस चीज़ से जागरूक हो कि तुमको कोई गुमराह ना करे। ये बात हमारी हिंदुओं को ही नहीं है, तुम्हारे लिए भी है। तुम कहते हो हमारी सच्चाई दिखाए, तुम्हारी सच्चाई हकीकत दिखाई गई, क्योंकि तुम्हें बाहर से फंडिंग मिलता है, इस वजह से तुम लोग ऐसे काम करते हो। मैं ये नहीं कहूँगा कि तुम्हारा इस्लाम खराब है या ऐसा चीज़ है, क्योंकि तुम्हें खराब बनाने की कोशिश की जा रही है बाहर के लोगों के जरिए, जो बाहर के लोग बैठे हुए हैं। और केरला मूवी जैसी है ना, ये केरला मूवी एक सच है, ये एक सच पे आधारित और सच्ची घटना पे है। मैं तो आने वाले समय पे यही बोलूँगा कि केरला मूवी आप जैसी बहन बेटियां जरूर देखें और बहुत टूट के देखें। और कुछ लोग विरोध भी कर रहे हैं ना, जो केरला मूवी के विरोध कर रहे हैं ना, वो आतंक को सपोर्ट कर रहे हैं, क्योंकि वो विरोध नहीं कर रहे हैं। ये चाहते हैं कि जिनकी आंखें खुल रही हैं उन्हें खुलने मत दो, उन पे पर्दा पड़े रहने दो, सच्चाई मत सामने लेके आओ। तो ये जैसे ममता जी हैं, ममता जी क्या किया, उन्होंने बंगाल में बैन कर दिया।
किस लिए? बंगाल में इसलिए बैन किया इन्होंने कि अगर वहाँ के हिंदू देख लिए तो जाग जाएंगे कि हाँ सच में ये गांव गराज में ये जरूर हो रहा है। और अभी तो kerala story आई है, आने वाले टाइम पे बंगाल स्टोरी भी आएगी, देख लेना तुम। और सबसे ज़्यादा तो मैं कहूँगा ये अदा शर्मा की जो एक्टिंग है बहुत अच्छी है और कम बजट की मूवी एक सुपर हिट मूवी निकली। और वो मूवी नहीं है, एक सच्ची घटना पे आधारित मूवी है।
सर, जिस तरीके से बंगाल में इस मूवी को बैन किया गया, तो हम कह सकते हैं कि, कि इसमें जो मुस्लिम वोटर्स हासिल करने के लिए ये कदम उठाया गया।
बहुत से मैंने देखा है कि मुस्लिम लड़कियां और लड़के भी इस मूवी को देखने गए हैं, देखे हैं और समझे हैं। मैं तो उनको भी यही कहूँगा, जिस तरह की बंगाल में यह राजनीति हो रही है वोटिंग की ना, इससे दूर हटके अपनी सच जानने की कोशिश करो कि मेरे आंख खोलेगी ये मूवी मेरी बहन बेटियों की। आज kolkata में और बंगाल में विरोध हो रहा है। क्या विरोध हो रहा है कि kerala the story cinema hall पे लगनी चाहिए, इसलिए क्योंकि वहाँ के लोग भी देखना चाहते हैं इस मूवी में ऐसा क्या है जो इतनी बड़ी बिजनेस और इतनी ऊपर तक जा रही है ये मूवी।
जी सर, आप बताइए the kerala story में ऐसा क्या कुछ खराब दिखाया गया है जो दो राज्यों में उसको बैन कर दिया गया?
मैम, खराब तो कुछ नहीं दिया दिखाया गया, असलियत दिखाई गई है। हैरानी की बात है कि आज भारत में, हिंदुस्तान में हम लोगों को मूवी दिखाकर जगाना पड़ रहा है, जो कि वो लोग 40 साल 30 साल से लगातार कार्य करे जा रहे हैं। आप केरल में देखिए, बत्तीस हज़ार से ज़्यादा लड़कियां गायब हुई, जो कि ऑफिशियली वहाँ पे सरकार कहती है। अब सरकार डिनाई कर रही है कि अरे नहीं, 705 केस रजिस्टर्ड है। तो हैरानी की बात है कि 705 केस क्यों रजिस्टर है, दो सौ तिरसठ से ज़्यादा आप रेस्क्यू करते हैं।
आंकड़ों को लेकर ये बात हुई थी कि बत्तीस तीस हज़ार का आंकड़ा आपने बताया है और तीन लड़कियों की मूवी, मतलब मूवी में दिखाया कि तीन लड़कियों की कहानी है, तो इस बात पर आपका क्या कहना है?
मैम, तीन लड़कियों की जो मूवी है वो तो उन्होंने आके सामने से बोला है, पर वो 705 केस, वो जो उनकी सरकार की रजिस्ट्री केस है उस पर भी तो बात कर लेना। दो सौ तिरसठ से ज़्यादा जो रेस्क्यू किए उस पर भी बात कर लो। आपके ही राज्य से क्यों आईएसआईएस में भर्ती किए जाते हैं लड़की? आपके ही राज्य से क्यों आता क्या आता आईएसआईएस में लड़के भर्ती किए, बाकी और राज्य से नहीं हो रहा? पर ये कार्रवाई केरल के बाद बंगाल में स्टार्ट हो चुका है, उत्तर प्रदेश की तरफ बढ़ रहे, हरियाणा की तरफ बढ़ रहे, कश्मीर तो एक झांकी था इनका, बाकी पूरा भारत ये दिखाना चाहते हैं। अगर हिंदू जिस तरीके से सेकुलरिज्म का चोला ओढ़ के बैठे रहेगा, जैसे कर्नाटक में उसने अभी किया ना, उस तरीके से जैसे जैसे ये कार्य करेंगे ना, अपना नरसंहार अपने आप करवाएंगे। भारत में एक तरीके से सेकुलरिज्म का जो एक अरे पट्टा पहना हुआ है हिंदुओं ने, एक तरीके से भारत को अंधकार की ओर लेके जा रहे हैं। आप सोचिए कि वो बहन बेटियां जो तीन लड़कियां सामने आके दिखाती हैं और उस पर बंगाल की मुख्यमंत्री कहती हैं कि ये मूवी सच्चाई पर आधारित नहीं हम बैन करते हैं। सुप्रीम कोर्ट में वो जाते हैं तो सुप्रीम कोर्ट ये कहती है कि कुछ राज्य ऐसे हैं जो ये टैक्स फ्री कर रहे हैं, पर आप क्यों नहीं कर पा रहे? तो उनका स्टेटमेंट है कि अगर हम इसको टैक्स फ्री मतलब हम बैन नहीं करेंगे तो कानून व्यवस्था बैन हो जाएगा।
जी।
तो सुप्रीम कोर्ट कहता है कि आपसे अगर कानून व्यवस्था नहीं वो होता तो आप इस्तीफा दे दीजिए।
जी।
ऐसी सरकार लाचार सरकार है। योगी जी की सरकार देखिए कि the kerala story भी दिखा रहे हैं और आने वाली जो भी मूवी होगी जो देश के इतिहास को दर्शाएगा, जो आने वाले जनता को जागरूक करेगा, वैसी मूवी देखनी जरूरी है।
जी। सर आप बताइए the kerala story में ऐसा क्या कुछ है जो लोग इसको इसका विरोध करते नजर आ रहे हैं, इस पर आरोप लग रहे हैं कि एक प्रोपेगेंडा के तहत बनाई गई है?
कौन से लोग? क्या एक आम मुसलमान इसका विरोध कर रहा है? इस मूवी के लिए सबसे बड़ा प्रोपगेंडा जो इस मूवी के लिए बनाया गया है कि ये मुसलमान विरोधी है। तो मैं केवल यही पूछता हूँ, आपसे नॉर्मली पूछ सकता हूँ क्योंकि आप मीडिया से हैं और देखने वालों से पूछता हूँ, क्या एक आम मुसलमान इसका विरोध कर रहा है? आपने किसी आम मुसलमान को देखा इसका विरोध करते हुए? आपने किसी मुसलमान लोगों को धरने पे बैठे हुए देखा या कोर्ट में याचिका देते हुए देखा आम मुसलमान को, या किन्हीं मौलवी को जो ये बहुत सारे टीवी पे आते हैं डिबेट्स में, इन ये आके वहाँ पे कोई विरोध कर रहे हैं इस मूवी का?
तो मतलब आप कहना चाह रहे हैं कि राजनीति इसमें चल रही है।
तो मुझे बताओ आम मुसलमान कहाँ है, मौलवी कहाँ है, वो क्यों विरोध नहीं कर रहे हैं? इसका जवाब दे दें, क्योंकि उन्हें पता है ये मूवी मुसलमानों के खिलाफ नहीं, आईएसआईएस के आतंकवाद के खिलाफ बनाई गई है। मैं तो ये बोल रहा हूँ, जो नेता इस मूवी के खिलाफ बोल रहे हैं वो एक बार पहले ये रिटर्न में लिख के दे कि हम आईएसआईएस को मुसलमानों का प्रतिनिधि मानते हैं, इसलिए हम बोल रहे हैं कि ये मूवी आईएसआईएस नहीं मुसलमानों के विरोधी है। क्या वो ये बोलना चाहते हैं? क्या उसमें मुसलमान शब्द का इस्तेमाल किया, किया गया मूवी में, या आईएसआईएस के लोगों को दिखाया गया?
सर विरोधियों की अगर बात करें तो तिरुवनंतपुरम से सांसद शशि थरूर जी, उन्होंने उनका बयान था कि ये आपकी स्टोरी हो सकती है केरला की, हमारी नहीं। वो इसको कह रहे हैं कि हम इसका समर्थन नहीं कर रहे हैं।
जब उस पार्टी की कर्नाटक में जीत होती है तो कर्नाटक के एक शहर में पाकिस्तान जिंदाबाद के नारे लगा दिए जाते हैं। तो क्या ऐसी पार्टी जिसके जीतने पे भारत में पाकिस्तान जिंदाबाद के नारे लगा दिए जाए, इस पार्टी का मेंबर कोई ऐसी बात बोलता है तो कुछ नया है? इलेक्शन कमीशन को तो कल संज्ञान ले लेना चाहिए था ना कि इस पार्टी की जीत पे अगर पाकिस्तान जिंदाबाद के नारे लगाए जा रहे हैं तो क्या इस पार्टी की जीत को जीत माना जाना चाहिए? क्या कर रहा है हमारा इलेक्शन कमीशन? सुप्रीम कोर्ट क्या कर रहा है? उन्होंने जीता है, इट्स गुड, डेमोक्रेटिक तरीके से जीता है, बहुत गुड। मुझे ये समझ में नहीं आ रहा इस बार ईवीएम खराब क्यों नहीं हुई उनके लिए। उन्होंने एक बार ये क्यों नहीं बोला कि ईवीएम की ईवीएम में गड़बड़ हुई इसलिए हम जीत गए? एक बार बोल देते।